सल्मान खान की फिल्म ट्यूब लाइट का पोस्चर हुआ आउट बॉलिवूट की लोग वैसे तो हर तेवहार ही काफी धूमधाम समनाते हैं लेकिन फिर भी तेवहारों पर स्टास की अपनी ही एक अलग जम जारी रहती है जैसे ईद सल्मान खान तो दिवाली शारुख खान और अकसर साल के आखरी जश नहीं आने क्रिसमस आमीर खान के नाम होता है रसल तेवहारों की ये जंग किसी और चीज़ को लेकर नहीं बल्कि फिल्मों के रिलीस को लेकर होती है और इस साल भी सल्मान खान ने ईद अपने नाम कर ली है सल्मान खान की आने वाली फिल्म ट्यूब लाइट इस साल ईद पर आने वाली है भाईजान के फैंस के लिए हाल ही में आई ये खबर काफी खुशी वाली थी और अब सल्लूम विया कि इस फिल्म का पहला पोस्टर भी रिलीस कर दिया गया है फिल्म के इस पहले पोस्टर में सल्मान खान का चेहरा नहीं दिखाई दे रहा है बलकि उनकी पीठ नजर आ रही है इस पहले पोस्टर के साथ ही उम्मीद है कि कबीर खान द्वारा निर्देशित इस फिल्म के प्रमोशन की शुरुवात हो चुकी है सल्मान की इस फिल्म में शारुख खान एक स्पेशल केमियू करने वाले हैं वेक्टर कबीर खान और सल्मान खान की जोड़ी तीसरी बार साथ नजर आने वाली है इससे पहले दोनोंने साल 2012 में फिल्म एक था टाइगर और 2015 में बजरंगी भाईजान में काम किया था इस दोनों ही फिल्म में सूपर हित साबित हुई थी पिन ट्यूबलाइट 23 जुन को रिलीज होने वाली है